नमस्कार दोस्तों। आइए आज बात करते हैं। बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक है और कई सारे लोगों का मेरे पास कमेंट्स भी आए, कई सारे मैसेजेस भी आते हैं और अक्सर लोग मुझसे पूछते भी रहते हैं कि सर, agency अगर हम कहीं जा रहे हैं और घूमने के लिए जा रहे हैं तो agency हमारी fraud है या agency हमारी जेन्युइन है, कैसे पता करें? ये सबके मन में क्वेश्चन रहता है कि सर सब कुछ तो है, google reviews है और कैसे है, फिर भी fraud हो जा रहे हैं। तो आइए मैं इसको बहुत सिंपल तरीके से आज आपको समझाता हूँ कि आपको कैसे पता करना है travel agency वाकई जेन्युइन है या fraud है। तो सबसे पहले आप किसी भी travel agency को अगर सर्च करते हैं या आप इंस्टाग्राम पे देखते हैं या यूट्यूब पे देखते हैं, किसी भी आप मार्केटिंग प्लेटफॉर्म पे अगर आप उसको देख रहे हैं और देखने के बाद आप उससे बुक करना चाहते हैं या आपने उससे बात किया, तो इनिशियली क्या होता है, आप जब भी बात करिए करेंगे तो कोई भी अच्छी agency अपना अपना पर्सनल व्हाट्सएप से नहीं चैट करेगी, वो अपनी पर्सन व्हाट्सएप बिजनेस उनसे कर रखा होगा, बिजनेस अपने कंपनी का लोगो लगा रखा होगा। हर एजेंट मीन्स उनका हर एजेंट या बोलिए आप जो हर सेल्स person है उनका, वो अपना फेस नहीं लगा के रखेगा कि वो अपनी पर्सनल लाइफ को आपके सामने शो कर रहा है, क्योंकि they are professional one, right. तो आप सबसे पहला चीज़ स्टेप अगर चेक करेंगे तो आप देखिए व्हाट्सएप, अगर आप उनसे व्हाट्सएप चैट कर रहे हैं तो पर्सनल मत देखिए उनका, उनकी कंपनी का देखिए। अपार्ट फ्रॉम that सबसे पहला और सबसे बड़ी चीज़ आप गूगल पे जाइए। गूगल एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप किसी भी चीज़ को आप सर्च कर सकते हैं, किसी भी चीज़ को, X Y Z anything. For example आप मेरी कंपनी के बारे में बात करें, आप गूगल पे जाइए, आप Banjarey Travel Partner को सर्च कीजिए। जैसे ही आप Banjarey Travel Partner डालेंगे तो कई सारे लिंक्स आ जाएंगे। अगर कोई भी बंदा या कोई भी कंपनी जेन्युइन है तो वो कंपनी चलाने से पहले कुछ इन्वेस्टमेंट उसमें डालेगा और ख़ासकर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स के लिए वो क्या करेगा, एक वेबसाइट तो एटलीस्ट सपोर्ट करेगा ही, वो अफोर्ड कर सकता है उस वेबसाइट को। तो आप उनका dot com, dot co, dot in आप मैनुअली उसको सर्च कर सकते हैं। अपार्ट फ्रॉम that Google ने रिव्यू सेक्शन दे रखा है। आप अपने बिजनेस को रजिस्टर करते हैं हम लोग, तो आप जैसे ही सर्च करते हैं तो आप उसका पूरा वेबसाइट, उनका कॉलिंग नंबर, उनका एड्रेस, एवरीथिंग वहाँ पर मेंशन होगा। तो सिंपल सी चीज़ है, आप उनके रिव्यू सेक्शन पे जाइए। अब यहाँ पर बहुत बड़ा fraud है। रिव्यू सेक्शन के लिए कंपनीज क्या करती हैं, वो अलग मार्केटिंग कंपनीज को हायर करती हैं और वो क्या करते हैं, वो फेक रिव्यूज़ डालते हैं। अब आपका क्वेश्चन आएगा कि सर ये तो आप भी बता रहे हो कि फेक फेक रिव्यूज़ हैं, तो हम कैसे उसमें विश्वास करें? उसका बहुत सिंपल चीज़ है, आप किसी भी कंपनी के फाइव स्टार रेटिंग पे मत जाओ। फाइव स्टार पे आपको बात ही नहीं करनी। आप सिर्फ जाइए, वहाँ पर तीन चार ऑप्शन आएंगे, मोस्ट रिलेवेंट, मोस्ट न्यूएस्ट और लोवेस्ट, हाईएस्ट। आप लोवेस्ट पे जा कर के लिंक पे क्लिक कर दीजिए, तुरंत आपको उनकी लोवेस्ट रेटिंग खुल जाएगी। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं एज अ travel agency काम कर रहा हूँ और आप मेरे साथ आए हैं तो आप मुझे देख के आए होंगे। जैसे ही मैं आपके साथ कुछ बुरा करूंगा, कुछ fraud करूंगा, तो आप क्या करोगे? आप कहीं ना कहीं जाओगे और उस चीज़ को बताओगे लोगों को, कोशिश करोगे कि लोग मुझसे बचे। फॉर एग्जाम्पल, तो आप क्या करोगे? आप जाकर के गूगल पे सिंगल स्टार रेटिंग दोगे, आप उसको लिखोगे। सेम ऐसे ही लोग दूसरी travel agencies या fraud travel agencies पे जा करके उसको लिखते हैं, ना कर कि ना कि वो जा करके उन्होंने सिर्फ फाइव स्टार रेटिंग को ही आप देखते हो, आप उसी से जजमेंट कर लेते हो। नहीं, नेवर। किसी भी चीज़ को आप देखो, उसकी लोवेस्ट जरूर पढ़ो, और आप जब लोवेस्ट देख लोगे तो वो जो जो कमिटमेंट कर रहे हैं, इनफैक्ट उनके सेल्स person के नाम भी आपके सामने लिखे हुए होंगे, और शायद ऐसा भी हो सकता है कि उनका सेल्स person जो पर्स है वहाँ पर, उसका भी नाम आपसे शायद वही आदमी आपसे डील कर रहा हो। सेकेंड थिंग, आप बिफोर पेमेंट आप उनसे GST नंबर मांगेंगे। GST नंबर क्या है? गवर्नमेंट हर एक इंडियन गवर्नमेंट ने हर एक काम करने वाले को, जो भी आपका बिजनेस कर रहा है उसको GST, एक छोटा उद्योग कर रहा है उसको भी GST लेना है, एक बड़ा उद्योग कर रहा है तो उसको भी GST लेना है। आप उससे उसका GST नंबर मांगोगे। GST नंबर में क्या है कि उसमें साफ-साफ GST नंबर मत लीजिए, आप उसमें एक परफॉर्मा मिलेगा, उसमें प्रोपराइटर नाम, किसके नाम पे है कंपनी, उसका GST नंबर, राइट, और उसका एड्रेस, एवरीथिंग मेंशन रहेगा। आप वो चेक कर सकते हो। प्लस आप उस कंपनी के बारे में ऑनलाइन सर्च कर सकते हो कितनी पुरानी है। लिंक्डइन, अगर वो कंपनी से लोग जुड़े हुए हैं, लिंक्डइन पे आप जाइए, लिंक्डइन पे आप जा करके देखिए, वो कंपनी का अगर एम्प्लॉय है तो लिंक्डइन पे प्रोफाइल जरूर बना रखी होगी। ग्लास डोर पे आप चेक कर सकते हो। उसके अलावा उनके इंस्टाग्राम्स पे जाइए। इंस्टाग्राम पे क्या है कि लोग इंस्टाग्राम के थ्रू भी आते हैं। अब वहाँ पर भी कई सारे फेक फॉलोअर्स हैं, आप उस पर मत जाइए। आप उनके जो भी वो फोटोज़ डाल रहे हैं, जो भी वो रील्स डाल रहे हैं, उनकी रील्स देख लीजिए कितने लाइक्स आ रहे हैं। पता चला दस लाख फॉलोअर हैं और लाइक उनके एक भी नहीं आ रहे, या पाँच लाइक हैं, दस लाइक हैं, तो थोड़ा सा आपको जजमेंटल होना पड़ेगा, आपको खुद जजमेंट्स करने पड़ेंगे, राइट। और कभी भी किसी भी ऑनलाइन एजेंसीज के चक्कर में या किसी ऑनलाइन गाड़ी वाले के चक्कर में कभी भी बिना GST नंबर के आप डायरेक्ट पेमेंट नहीं करेंगे, अनटिल अनलेस किसी ने आपको रिफर ना किया हो। अगर कोई उससे घूम करके आया हो तभी आप उसको अननोनली पैसे डालिए। अदरवाइज अगर उसके पास GST नहीं है, वो google pay नहीं है, उसके रिव्यूज़ ख़राब हैं, आप कभी उस पर पेमेंट मत डालिए, क्योंकि आपके साथ भी धोखा हो सकता है। अपार्ट फ्रॉम this कि आप इन सबसे बच कैसे सकते हैं, तो फिर से मैं वही बात करता हूँ, बचने के लिए जब पहली चीज़ कोशिश कीजिए कि रिफर पे जाइए, किसी ने आपको रिफ़र किया हो, किसी ने आपको बताया हो, उस पर जाइए, या फिर आप उनसे बात कीजिए, उनसे कमिटमेंट लीजिए और बिफोर फाइनलाइजिंग द package आप उस चीज़ को रिकॉर्ड करिए कि वो बात क्या कह रहे हैं, वो रिटर्न में आपको क्या दे रहे हैं, क्या कैंसिलेशन पॉलिसीज दे रहे हैं, क्या कह रहे हैं। फिर अगर आपके साथ कोई बुरा वो करते हैं, कमिटमेंट नहीं पूरी करते हैं, तो उसको छोड़िए मत। उनके गूगल पे जा करके ज़रूर लिखिए, उनका रिव्यू सेक्शन पे जा करके उसको लिखिए ज़रूर, single star, two star, three star, जो भी आपको देना दीजिए। और अगर उस कंपनी ने अच्छा काम किया है तो फाइव स्टार भी दीजिए, उस पर मत कतराइए, क्योंकि आप जो भी शेयर करोगे आपको ही देख करके दूसरा इंसान शायद उस कंपनी से बच सकता है या वो उस कंपनी में जा कर के अपना पैकेज अच्छा करवा सकता है, राइट। तो मैं इसको फिर से समराइज कर देता हूँ ताकि आपके लिए आसानी रहे कि आपको देखना क्या क्या है। पहली चीज़, आप किसी भी कंपनी का गूगल पे सर्च करेंगे। दूसरी चीज़, रेफरल देखेंगे कि आपसे कोई रिफ़र हो रहा है या नहीं हो रहा है। तीसरी चीज़, आप उसके इंस्टाग्राम पेज पे देखेंगे क्लाइंट्स कैसे हैं, क्लाइंट हैं या नहीं हैं, उनकी रीच क्या है। अपार्ट फ्रॉम दैट, सबसे बड़ी चीज़, आप उनके लोवेस्ट जा करके देखेंगे रेटिंग पे क्या हो रहा है, लोवेस्ट रेटिंग क्या है। सबसे बड़ी बात लास्ट में अगर आप बात करते हैं GST number, GST number company के पास होना ज़रूरी है। कोई भी ऐरा गैरा अगर आपको फ़ोन करके कहता है कि नहीं मैं फला कंपनी से बोल रहा हूँ और आप पेमेंट कर दीजिए, ये ऐसा कर दीजिए, कभी नहीं। और पेमेंट में जब भी आप google pay, phone pay, paytm कुछ भी करते हैं तो गूगल पे को ही प्रेफरेंस दीजिए। मैं ऐसा नहीं कहता कि आप दूसरे प्लेटफॉर्म को मत दीजिए, बट गूगल पे में क्या है, जब भी यूज़र को दिखाएगा तो दिखाएगा वो कितना, कितने साल पुराना है। फॉर एग्जाम्पल हमारी कंपनी को दिखाएगा एक साल पुरानी कंपनी है या दो साल से ये यूज़र है हमारे साथ, उसका सीधा इंडिकेशन ये रहता है कि ये अगर उस नंबर पे आप पेमेंट कर रहे हो means he is genuine one, वरना वो फ्रॉड करने के लिए अगर होगा तो दो महीने, चार महीना या छः महीना पुराना होगा और वो मार्केट से पैसा लेकर के चला जाएगा। फिर भी मान लीजिए आपने पैसे दे दिए, लास्ट वाले दिन उसने फ़ोन उठाना बंद कर दिया, आपकी बात नहीं हो रही है, आपके साथ फ्रॉड हो गया, जो कि एक, एक मेरे क्लाइंट थे, उन्होंने कुछ पाँच सौ हज़ार रुपए के चक्कर में उन्होंने डायरेक्टली किसी को बुक किया और उसने लास्ट वाले दिन फ़ोन उठाना बंद कर दिया। ये बहुत ही लाजमी है, ये खासकर नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी के मंथ और अप्रैल, मई, जून के मंथ में बहुत ज़्यादा तेज़ी से फ्रॉड होते हैं और लोग पैसा लेके चले जाते हैं, क्योंकि ये फ्रॉड हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार रुपये का होता है, इस वजह से कोई कुछ बोलता नहीं। लेकिन अगर उसने कमिटमेंट किया है और आपको लग रहा है और उसने पैसे आपसे ले लिए हैं तो एटलीस्ट कम से कम आप जा करके अपने नज़दीकी पुलिस स्टेशन में उसके खिलाफ एफ I R डालिए, कुछ तो एक्शन उसके खिलाफ लीजिए। हज़ार रुपये, दो हज़ार रुपये सोच करके मत छोड़ दीजिए। और अननोन में ट्रांसफ़र करने से बिल्कुल बचिए, अनटिल एंड अनलेस उसके पास GST नंबर नहीं है, बिल्कुल भी मत कीजिए। और सबसे बेस्ट प्रेफरेंस ये रहता है कि आप अगर उनके अकाउंट ट्रांसफ़र के लिए जाइए या फिर आप google pay phone पे कीजिए तो देख लीजिए यूज़र कितना पुराना है। And last thing is that कि आप GST नंबर में बार बार किसी पूरे वीडियो में आपको कह रहा हूँ GST नंबर जरूर लीजिए, क्योंकि GST जो दे रहा है आप उसको ऑनलाइन सर्च कर सकते हैं, वो हर महीने की GST हम लोगों की फाइल होती है, वो भी वो दिखाई देती है वहाँ पर। तो ये पूरा करके करने के बाद ही आप रियल और फेक में आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो आज का वीडियो ख़त्म करते हैं। Thank you and have a nice day, bye bye.